पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में आठ अगस्त को हुए जूनियर डॉक्टर के साथ दुष्कर्म और हत्या के मामले में देश में उबाल है। जगह जगह विरोध प्रदर्शन भी हो रहे हैं। आक्रोश की चिंगारी को शोला बना देने वाले इस कांड को लेकर आरजीकर कॉलेज और अस्पताल से जुड़े लोगों से कई सवाल किए गए और उससे जो सच्चाई सामने निकल कर आई वो आपके पैरों तले जमीन खिसका देगी। इस जांच में मुख्य आठ किरदार ने कई राज्यों से पर्दा उठाने का काम किया है और बिना देरी किए आपको बताएंगे वो सारे राज। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital tv, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। आरजीकर मेडिकल कॉलेज में हुए दुष्कर्म और हत्या मामले ने देश के हर एक नागरिक को स्तब्ध कर दिया है। माता पिता, देश की बेटियां ये सोचने पर मजबूर हैं कि आखिर हम दुनिया के किस कोने में सुरक्षित है। कहां से आते हैं ऐसे मानसिकता के लोग। जब हमने लोगों से बात की तो सबने अलग अलग तर्क दिए। कईयों का कहना है कि लोगों में शायद शिक्षा की कमी है, इस वजह से ऐसा करते हैं। लेकिन मैं आपको इस घटना के ऐसे किरदार की सच्चाई बताऊंगी जिसके अंदर शिक्षा की तो नहीं, लेकिन हाँ, इंसानियत की कमी जरूर है। आपको क्या लगता है ऐसा क्यों होता है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते जाइएगा, ताकि शायद आपके कमेंट पढ़ के हमारे देश की बेटियों को समझ में आए कि बिना किसी कसूर के उनको ये सज़ा क्यों मिलती जा रही है। इस जांच और इस सर्वे के पहले किरदार के बारे में बताती हूँ कि आखिर उसने इस केस से जुड़े किन किन सच से पर्दा उठाया है।
पहला किरदार,
इन किरदारों में सबसे पहला नाम आता है डॉक्टर रीना दास का। ये वही डॉक्टर हैं जो जूनियर डॉक्टर का पोस्टमार्टम करने वाली टीम में शामिल थी। वो कहती हैं कि क्राइम सीन को बिगाड़ने का काम किया गया है, जो कि जानबूझकर किया गया है। ऐसे बहुत से लोग क्राइम सीन पर पहुंच गए थे जिन्हें वहां नहीं होना चाहिए था। डॉक्टर रीना ने यहां तक दावा किया कि जो लोग क्राइम सीन पर पहुंचे थे उसमें Principal Sandeep Ghosh के लोग भी शामिल थे।
दूसरा किरदार,
संदीप घोष का राइट हैंड कहा जाने वाला शख्स देवाशीष सोम दूसरा किरदार है। देवाशीष संदीप घोष का सलाहकार माना जाता है। वारदात वाले दिन संदीप घोष ने देवाशीष के फोन से कई लोगों को फोन किए थे। देवाशीष ने खुलासा किया कि उस दिन घोष से चार बार लगातार बात हुई। देवाशीष को लेकर रीना दास ने कहा है कि संदीप बोलते हैं और देवाशीष वही करते हैं।
तीसरा किरदार,
इस ऑपरेशन के तीसरे किरदार है डॉक्टर सोमनाथ दास, जो एक फॉरेंसिक एक्सपर्ट भी हैं।
ये दो हज़ार तेईस तक आरजीकर मेडिकल कॉलेज में फॉरेंसिक एक्सपर्ट थे। बाद में उनका ट्रांसफर बांकुरा मेडिकल कॉलेज कर दिया गया। उन्होंने दावा किया कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज में एक नेटवर्क चलता है जिसमें पॉलिटिकल हैंड भी शामिल है। वहां पर भ्रष्टाचार तो हो रहा है। और साथ ही उन्होंने ये भी दावा किया कि संदीप घोष पोस्टमार्टम के लिए जो डेड बॉडी आती थी उनकी भी वर्कशॉप करते थे।
चौथा किरदार।
चौथे किरदार का नाम है डॉक्टर अख्तर अली। ये पहले आरजीकर मेडिकल कॉलेज में डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट थे, लेकिन अब मुर्शिदाबाद में तैनात है। उन्होंने दावा किया कि संदीप घोष एक भ्रष्ट इंसान है। इन्होंने इस केस से पहले भी संदीप घोष पर कई आरोप लगाए हैं। उन्होंने तो ये भी दावा किया कि वो डेड बॉडी बेचने का भी काम करते हैं। वो स्वास्थ्य मंत्रालय से पंद्रह शिकायतें अभी तक कर चुके हैं।
पांचवा किरदार।
वहीं पांचवें किरदार का नाम है डॉक्टर शुभांकर। ये आरजीकर मेडिकल कॉलेज के पूर्व छात्र थे। उनका कहना है कि संदीप घोष प्रिंसिपल बनने के बाद बहुत ज़्यादा करप्शन कर रहे थे। उदाहरण के तौर पर उन्होंने कहा कि अगर किसी को एग्जाम नहीं देना है तो उनका आदमी आकर एग्जाम देता था। इनके खिलाफ दो हज़ार इक्कीस में एक बड़ा आंदोलन भी हो चुका है।
छठा किरदार।
वहीं इस कहानी में छठा किरदार एक मेडिकल छात्र है जिसकी पहचान उजागर हम नहीं कर सकते क्योंकि वो अभी भी एक स्टूडेंट है। इस छात्र ने बताया कि जब कोई नया बैच आता है तो उसके ऊपर कंट्रोल करने का काम किया जाता था, जिसका एक प्रोसेस होता है। ट्रेनिंग दी जाती थी कि आखिर करना क्या है, रैगिंग कैसे करनी है और उसका इंट्रो कैसे लेना है।
सातवां किरदार।
वहीं सातवां किरदार ए भी एक स्टूडेंट ही है। उसने भी दावा किया कि मेंटल प्रेशर बनाकर रखा जाता है। जो हॉस्टल में रहते हैं उसके ऊपर तो ज़्यादा ही रहता है ये मेंटल प्रेशर। इस छात्र का कहना है कि ये एकेडमिक टेरर है, प्रिंसिपल की लॉबी है और लोग उसके लिए काम करते हैं। इतना ही नहीं, छात्र ने टी एम सी की यूनिट का भी नाम लिया जो प्रिंसिपल के साथ शामिल है।
आठवां किरदार।
वहीं आठवां और आखिरी किरदार एक छात्र है जिसने डरते हुए स्वीकार किया कि जो प्रिंसिपल के बनाए नेटवर्क का साथ नहीं देता था उसको सजा मिलती थी। इस स्टूडेंट ने दावा किया कि सेकेंड ईयर में उसे भी फेल कर दिया गया था। यानी कुल मिलाकर इस सर्वे पर अगर आप गौर करें तो इस खुलासे में हर एक शख्स ने जिसका नाम लिया है वो है कॉलेज का प्रिंसिपल संदीप घोष, जिससे CBI लगातार पूछताछ कर रही है। और आपको ये भी बता दें कि उस पर CBI ने एक्शन ले लिया है और ये भी माना जा रहा है कि जिसे टी एम सी लगातार बचाने की कोशिश भी कर रही है।
संदीप घोष के अनसुने राज।
अब मैं आपको संदीप घोष के कुछ ऐसे खुलासे बताती हूं जिसे खुद डॉक्टर अख्तर अली ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया है। आपको बता दूं, डॉक्टर अख्तर अली पहले आरजीकर मेडिकल कॉलेज में डेप्यूटी सुपरिटेंडेंट थे। उन्होंने बताया कि इस ऑडिटोरियम में जाना बहुत मुश्किल है जहां उस ट्रेनी डॉक्टर के साथ बीभत्स घटना हुई। कई सिक्योरिटी को पार करके ही आप वहां तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि उन्होंने वहां कई साल तक काम किया है तो उन्हें वहां के चप्पे चप्पे के बारे में पता है। उन्होंने आगे बताया कि जब भी उनकी टीम राउंड पर वहां जाती थी तो उस ऑडिटोरियम तक पहुंचने के लिए कई हॉल से होकर गुजरना पड़ता था और उस ऑडिटोरियम में अक्सर ताला बंद होता था जिसे खुलवाने के लिए गार्ड की सहायता लेनी पड़ती थी। तो ये इतने आराम से वहां पहुंचा कैसे, ये बड़ा सवाल है। उन्होंने आगे बताया कि जब उन्होंने ये खबर देखी और संजय को देखा तब उन्होंने रिकॉग्नाइज किया कि ये तो वही शख्स है जो अक्सर प्रिंसिपल के साथ दिखता था, उसके बाउंसर की तरह, यानी संदीप घोष का वो खास था। डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट अख्तर अली ने और भी कई बड़े खुलासे किए हैं। उन्होंने आगे बताया कि संदीप घोष लाशों की तस्करी भी किया करते थे। लावारिस लाश जिसे प्रशासन के अनुमति के बिना आप कुछ भी नहीं कर सकते, उसे तो ये अच्छे कीमतों में बेचते ही थे। साथ ही ऐसी डेड बॉडी जिसके परिवार के लोग होते थे उनके साथ भी ये ऐसा ही किया करते थे। यानी जिंदा तो जिंदा, मरे हुए लोगों के शरीर से भी खिलवाड़ करते थे और उससे अच्छे पैसे बनाकर अपने जेब में रखते थे। साथ ही कॉलेज में इन्होंने अपने गुर्गे बना रखे थे। कॉलेज में नए बच्चों को टॉर्चर किया जाता था, बच्चियों के साथ गलत किया जा रहा था। जो भी बच्चियां उसके खिलाफ बोलने की कोशिश तक करती थी उसे कॉलेज में फेल कर दिया जाता था और जो बच्ची उसे समझौता कर लेती उसे अव्वल नंबर मिलते थे। मैंने कई बार इसके इंसाफ के लिए आवाज़ उठाई है, मैं हर जगह गया लेकिन कुछ नहीं हो सका। अगर इस पर पहले ही एक्शन हो जाता तो शायद आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। उन्होंने इस इंटरव्यू के बाद अपनी जान को भी खतरा बताया। उन्होंने बड़े ही साफ शब्दों में कहा कि संदीप घोष के साथ टी एम सी का समर्थन है। उन्होंने संदीप घोष को लेकर एक ऐसी बात बताई जो शायद आपने अभी तक कहीं नहीं सुनी होगी। उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी ही पत्नी का कत्ल भी किया है, यानी संदीप घोष ने अपनी ही पत्नी का कत्ल भी किया है। उनकी पत्नी का ऑपरेशन हुआ था, उनकी पेट पर स्टिच था और जिस पर संदीप घोष ने लात मार दी और जिसकी वजह से उनकी मौत हो गई। संदीप घोष पर ये खुलासे ये सोचने पर मजबूर करती है कि क्या एक इंसान ऐसा भी हो सकता है। अब आप मेरे उस सवाल का जवाब दीजिए जो मैंने इस खुलासे की शुरुआत में आपसे पूछा था, क्या शिक्षा की कमी की वजह से एक आदमी ऐसा करता है? क्योंकि इस मामले में अगर बात करें तो प्रिंसिपल एक ऐसा पद है जो हजारों बच्चों को ज्ञान देता है या फिर हजारों से ज्यादा भी।
जो अपने स्कूल या कॉलेज को ऑर्गेनाइज्ड तरीके से चलाता है, लेकिन यहाँ तो इस इंसान की करतूत ने इंसानियत को ही शर्मसार कर दिया। आपके जो भी विचार हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताते जाइएगा। फिलहाल मेरे साथ इतना ही, फिर हाजिर होंगे नए खुलासे के साथ। तब तक देखते रहिए capital tv. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।